अले एवर्डिवन वेलकम टू दी वोड़ अबेड में डिसकेस करते हैं समानतर स्रेंडी की नेक्स्ट इक्ससाइब 5.3 जो की बेस्ट है योगफल पर योगफल का फॉर्मुला होता है स्न इक्वल्स टू नवाई 2 तू अब जैसे कोस्टन नॉमर वन है पर दस पदों तक तो यहां एन की वैलू हो गई 10 जो प्रतम पद है ए वो गई 2 तो डी कितना हो जाएगा सेकेंड माइनस फर्स्ट यानि 7 माइनस 2 यानि की 5 यह वैलू यहां प्लेस कर देंगे फर्स्ट कोस्टन तो स्न दस पदों करेंगे तो स्न इसको पढ़ेंगे दस पदों का योगफल यह की 10 अपां 2 फिर 2 यह का मतलब 2 यह एन माइनस 1 यह की 10 माइनस 1 नाइन यह की 10 अधस 3 यह 4 यह 4 अधड थुग की 10 यह 5 स्न एंट hurricane टी यह 4 यह 5 यह 45 5 यह थी 4 यह 4 यह लोगेंगे तो 5 यह 45 यह contrnd 4 यह 245 यह 4 यह 245 इसी प्रकार यह question हो जाएंगे यहां पर n की value 100 है a की value 0.6 अब d कितना हो जाएगा 1.6 minus 0.6 यानि की 1.1 n की value दे गए 100 a की value 0.6 इस वाले formula हम खाली value put करने है n equals to n by 2 2a plus n minus 1 into d next type का question क्या है second number series d गई है इसमें n नहीं दिया गया है सबसे पहले n find करेंगे जब भी first or last term दिया जाए तो इसका मतलब n निकालना पड़ेगा second का first series d की 7 plus 10 whole 1 by 2 plus 14 and so on a की value हो गई 7 d कैसे निकालना गे second minus first 10 whole 1 upon 2 को लिख सकते हैं 20 बटे 2 20 plus 1 minus 7 यह कितना हो जाएगा 21 minus 14 upon 2 उपर हो जाएगा कितना है 7 upon 2 a पता चल गया d पता चल गया n कहीं से माइनट करेंगे an equals 2 होता है a plus n minus 1 into d an उतला लास्ट वालडर 84 एक इतना है 7 n पता नहीं d निकाल चुके ही 7 upon 2 हमें solve कर लेंगे 7 को इधर लें आए पहले 84 minus 7 उतना है 77 equals to n minus 1 into 7 upon 2 7 से कट कर देंगे 11 times cross multiply कर देंगे 11 to the 22 और यह बन इदर लेंगे तो प्लस बन तो जागा 23 अब n पता चल गया है अब लगा देंगे formula as n equals to एक तो फार्मूला यह होता n y 2 a plus i l यहां से भी निकलाएगा n की value कितना है 23 upon 2 a plus i l एका मतलब पहला वा आखरी 84 प्लस 7 यह हो जाएगा कितना 91 तो solve करते हैंगे इसको answer आजाएगा जब भी पहला वा आखरी दिया जाए n निकाल लो सबसे पहले इसे दूसरा question है n direct का इसे निकालेंगे direct formula तो l minus a upon d plus 1 l कितना 10 minus 34 upon 2 plus 1 solve करते हैंगे इसको और नहीं तो यहाँ से भी निकाल सकते इस वाले formula अब चलते हैं नेक्स्ट question पर ap के n पदों का योगफल s n दिया गया है 4 n minus n square जब भी s n दिया जाए note करके s n is given है तो हमें इसा लगेगा formula a n equal to s n minus s n minus 1 जब भी s n दिया होगा तो यहीं शुर्वात होगी a n equals to s n minus s n minus 1 s n तो given है 4 n minus n square अब आइन की जगे n minus 1 पूट करतेंगे बस 4 n 2 n minus 1 minus n minus 1 का होड़ स्क्राइब इसको solve करतेंगे यह जगे होगा 4 n minus 4 minus अब यह a minus b होड़ स्क्राइब n square plus 1 minus 2 n one more step minus into करतेंगे अंदर minus n square minus 1 plus 2 n अब यह कितना होगा 4 n plus 2 n होगा 6 n minus 4 minus 1 minus 5 minus n square ऐसे रहेगा अब इस वाले formula रख देंगे बाई यह जो है a n निकाल देंगे a n equal to s n minus s n minus 1 s n की value यह है 4 n minus n square ओ इसकी value यह निकाल चुके है 6 n minus 5 minus n square अब आँ स्क्राइब minus 6 n plus 5 plus n square इस n square and square cancel 4 n minus 6 n minus का 2 n plus 5 अब a n पता चल गया अब a n पता चल जाए तो उसके बाद series भी पता चल जाती है a n की value आगे कितमी minus 2 n plus 5 अब n की जाए रखे तो यह रखते हैं जाएंगे तो सबसे पहले 1 रखेंगे तो a 1 पता चल जाएगा यह बना कितना हो जाएगा minus 2 into 1 plus 5 तो जाएगा 3 अब a 2 निकाल देंगे minus 2 into 2 plus 5 जाएगा 1 जाएगा 3 निकाल देंगे minus 2 into 3 plus 5 जाए जाएगा minus 1 दो-दो की कमी हो रहा है minus 2 माइनस 2 पर माइनस 2 पर माइनस 3 आएगा तो यह सीरीज बन गई 3,1 माइनस 1 फिर 2 कम होता चल जाएगा तो माइनस 3 पर माइनस 5 अब पूस्चन में क्या पूछा था कह रहा है कि परतम दो पदों का यो दूसरा पद क्या है तीसरा पद आईसे ही सब निकल आएगे तो परतम पद कितना आए परतम दो पदों का योगफल कितना आए तो परतम दो पदों का योगफल एस टू 3 प्लस 1 यानिकी 4 कुछ भी निकाल सकते है यह रिज़ तो पदा चल गई अब नेक्स्ट कोश्चन AP दी गई है AN दी आगया फिर तो कुछ भी निकाल सकते है AN की वह दी की 3 प्लस 4N बस्त पार्टा है 4 का तो सबसे पहले A1 निकालेंगे 3 प्लस 4 इंटू 1 यानिकी 7 अब A2 निकालेंगे 3 प्लस 4 इंटू 2 11 तो 4 का इंक्रिजमेंट हो गया यहाँ पर तो 4 चर बढ़ते जाएंगे 15 आजाएगा 19 आजाएगा एंट सो और 15 प्लस प्लस निकालना है तो SN एक्पल स्टी होता NY2 2A प्लस N माइनस 1 इंटू 2D N की वैलू दी भी पंदरा 15 प्लस प्लस 15 वटे 2 प्लस 2A A की वैल कितनी है? 7 प्लस मैंन प्ताया 15 में इसे गया जाए 14 को D कितना इंप्लिजमें दू अचार का? माइस सॉल कर देंगे 15 अपन 2 D7 तो जा 14 प्लस D कितना जाए? 56 सॉल कर देंगे 56 अप्लस 4 60 अप्लस 10 70 इंटू 15 अपॉंट 2 95 ताइमस 15 की टेबल 15 प्लस 75 55 45 प्लस 7 51 555 यह आंसर है आईसे यह वाला हुज़े का सेकेंड एन की वालू रख देंगे 1,2,3,4 सीरीज परा चल जाएगी यह फॉर्मुला अप्लाइ कर देंगे next question है इतना योगफल प्राप्त करने के लिए कितने पद लेने पड़ेंगे यह निकालना है as an equals to n by 2 2a plus n minus 1 into d एन तो फाइंड करने कितने पद लेने पड़ेंगे 2a की वाली कितनी है 9 plus एन पता ही करना है d कितना है 17 minus 9 d कैसे निकालते है a2 minus a1 17 minus 9 याने की 8 अब n upon 2 यहांसे दो कमन लेने अंदर उसे गा 9 plus n minus 1 into 4 यह दो कमन लेने आथ फोलेट अब s n दिया गया है 636 अब यह 2 से 2 cancels अब n का अंदर multiply करते है 9 and plus यहां into करेंगे तो हो जाएगा n square minus n और 4 का भी अंदर into 2 हो जाएगा यहां पर, n का भी इंटु का 4n का भी इंटु का, 4n स्क्वार मिनस 4n, अभी एक्योशन बनागी दुए गास सम्क्राइब, क्वाद्रिक एक्योशन, 9-4 यह निकी 5n, plus 4n स्क्वार, एक्योशन बनागी 4n स्क्वार, प्लस 5n, माइनस 636 इक्योशन बनागी इसके फैक्टर करेंगे, फैक्टर कैसे करेंगे, पहले इन दोनों का इंटु करेंगे, यह जो 4, इंटु 636, तो 636 को लिख सकते हैं, 6 से डिवाइट करेंगे, 6 बन जा 6, 0, 6, 6 जा 36, फिर 6 से डिवाइट करेंगे तो नहीं होगा, 2 से करें, 2, 5 जा 10, 2, 3 जा 6, यहनि 6, 2 जा 12, इसको लिख सकते हैं, 12 इंटु 53, तो इसका इंटु इसमें करेंगे, इतना है, 48 इंटु 53, अब इन दोनों का अंतर कितना है, 5 का है, तो यही लाना है, 4 इंट स्क्वाइर, प्लेस 53 इंट माइनस, 48 इंट इंट माइनस, माइनस 6, 36 इक्कल्स टु जीरो, अब यहाँ से अंट कामन ले लें, अंदर उचे का, 4 इंट प्लेस 53, अब यहाँ से कितना है, 12 कामन ले लें, माइनस का, तो 4 इंट प्लेस 53, इक्कल्स टु जीरो, अब 4 इंट प्लेस 53 कामन ले लें, तो बचे का, अंट माइनस 12 इक्कल्स टु जीरो, अब यहाँ से तो वैलो नेटिव आएगी, यहाँ से पोश्टिव आंसर आएगा, अंट माइनस 12 इक्कल्स टु जीरो, तो अंट इक्कल्स टु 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 जीरो, 12 आंसर, 12 पद लेने पढ़ेंगे, तब योगफ़ आएगा, 6.36, नेक्स्ट कुश्ण का, A दिया गया, D दिया गया, D आएगा, N निकलना, S N निकलना, A दिया गया, A आए आएगा, A आएगा टु अपरमला ले बाएगा देंगे, A ब्लस N minus 1 into D, A कितना 50, A दिया गया 5, ब्लस N minus 1, D कितना दिया गया 5, 50 minus 5, बोगे 45, 3 times n minus 1, cut कर देंगे इसको, n equals to 1, there I got 16, second number, sn भी निकालना आए, sn का formula लगा देंगे इसमें, n by 2, 2a plus n minus 1 into d, n निकाल चुक है 16 upon 2, twice of a कितना ये लिखा 5, plus 16 minus 1 याने कि 15, उड़ी कितना 3, given है, solve कर देंगे इसको answer आजाएगा, ऐसे ही second question, a दिया गया, a 13 दिया गया, a 13 कितना होता है, a plus 12 d, जितना यहां लिखा उससे एक कम, और a 13 आए कितना, 35, a की value d, 7 plus 12 into d, यहां से d निकाल आएगा, इसको इधर ले आए, तो कितना हो ज़गा, 28 equals to 12 d, d की value 4, 3 यहां 12, 4, 7 जा, d की value आएगा, 7 upon 3, एस 13 निकालते हैंगे, यह 13 का मतलब n की value कितनी है, 13, and d आगे 13, a पता है, 7, d निकाली चुकिए, 7 upon 3, formula apply करना है, सिर्फ, formula होता, s n equals to n y2, 2a plus n minus 1 into d, यह वाली value यहां place कर जाएंगे, answer आजाएगा, इसी यह वाला question है, उसे हम, अब चलते हैं, next question, a3 दिया गया है, s10 दिया गया है, बताया था, a3 का मतलब कितना है, a plus 2d, a3 दिया गया है, 15, a plus 2 into d, equation number 1, a की equation यहां से बनेगी, s10, s10 का formula होता, n y2, 2a plus n minus 1 into d, n की जगा रख देंगे, यह जो नीचे लिखाए, 10, 10 upon 2, 2, a plus, n की जगा 10 मैंसे देंगे, तो 9 d, 25 यह 10, अब s10 की value दे गई है, कितनी 125, यह, 5 times, 2a plus 90, इससे स्काट देंगे, इसको 25 बार, equation बन गई, 2a plus 90, equals to 25, equation number 2, इन दोनों को solve कर देंगे, एक इक किसे लिए हैं, यहाँ 2a है, यहाँ a है, तो इसमें, 2 से multiply कर दें, इस वादी equation में, यहाँ 2 से multiply करें, कितना आ जाएगा, इदर तो हो जाएगा 30, यहाँ 2a plus 4d, इस तीन नमबर रहें, अब इन दोनों को solve कर देंगे, minus, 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 cancel out, 5d equals to, यहाँ 2, यहाँ 2, minus का 5, d की value minus 1, d पता चल लिए, तो यहाँ लिख दें, 15 equals to a plus, 2 into minus 1, तो a equals to a, 15, और यह minus 2, इदर आगा plus काटें, 17, a पता चल लिए, d पता चल लिए, यही बताना था, अच्छा a9 बताना आ है, a9 कितना हो जोगा, a plus 8d, a कितना है, 17, plus 8 into d की value, minus 1, 17 minus 8, कितना हो जोगा, 9, जो given है, उसी का यूज करना है, बस, वैसे यह सभी question हो जाएंगे, next question पर चलते हैं, इसको, पर निर्माण का संबन्दिश किसी ठेकेदार ने, पहले दिन के लिए 200 रुपए, दूसरे दिन के लिए 250, तीसरे दिन लिए 300, जुर्माना है, तीस दिन का बिलंब करने पर, कितनी राशी देनी पड़ेगी, पहले दिन 200 रुपए, अगले दिन 200, तीस दिन 50 का उरा इंक्रीजमेंट, पहला टर्म ए यह, इसको मान लेंगे A, D हो गया 50, पाइन कितना हो जाएगा, यह तीस दिन, वर्मला क्या होता, SN इक्वल्स 2, NY2, 2A प्लस N माइनस 1 इंटो D, SN, यह तीस, यह तीस दिन रखेंगे, 30 अपॉन 2, 2 इंटो K, यह तो इंटो 100, प्लस N माइनस 1, यह तो 29, 30 माइनस 1, तो D की वादी 50 है, इसको कट करते हैंगे 15 ताइम्स, यह कितना हो जागा, 400, यह एंदर इंटो करते हैंगे, 0, 59 जा 45, 5 तू जा 10, प्लस 4, 15 इंटो, यह कितने हो जाएंगे, ठाहरा सो पचास, इंटो करते हैंगे, आंसर आ जाएगा, नेक्स्ट कोश्टिन पर चलते हैंगे, यह अच्छा कोश्टिन इंपॉर्टेंट, पर एक दोड़ है, पोटेटो रेस, प्लारंबिक इस्थान पर एक बाल्टी रखे गई है, यह बाल्टी, और जो पहले आलू से, पांच मीटर है, आलू रखे गए हैं यहाँ पर ऐसे, एक आलू दूसरा, आलू तीसरा, इसे अप्टू, दस आलू रखे गए हैं, पर एक बाल्टी से चलना पर रारंब करती है, एक लड़की, यहाँ से लड़की ने चलना इस्थारंब किया, पहले इस आलू को उठाएगी, फिर यहाँ रखेगी वाल्टी में, फिर इस आलू को उठाएगी, फिर बापस रखेगी, फिर इस आलू को उठाएगी, फिर बापस रखेगी, तो कितनी डिस्टेंस उसे चलनी पड़ेगी, तो पहले लगी यहाँ गई, 11, 14, लेकिन ये तो ऊपर वाली डिस्टेंस है, उसको बापस भी आना है तुरंत, इन सभी का डबल, 10, 16, 22, 48, ये बन गई सीरीज, यहां से निकालनी पड़ी की डिस्टेंस, 10, 10 में से गया है, तो दी कितना है, 16 माइनस 10, यहां से गया है, तो दी कितना है, 20, यह कितना है, 54, अब सॉल्व करेंगे, तो 5 इन 2, यह कितने है, 74, अब इसका मुल्टी बाए, 54 जा 20, के रिए वा 2, 5 से बन जा, 55, प्लस 2, 3, 70 मीटर लड़की को चलना पड़ेगा, इस प्रक्रिया में, नेश्ट पोस्चन, प्रत चालिस के पृत्थम दन पूरांख, जो 6 से विवाद्जी है, ऐसे पृत्थम दन पूरांख, चालिस वो भी, छे की टेबल, पैले 6, फे 6, 2 डा 12, एक तरीजा 18, ऐसे करके, चालिस टर्म लेने है, ऐसे न का फॉर्मूला, एन बाइटू, टूए प्लस एन माइनस बन इन्टू डी, ऐसे के तना है, फॉर्टी, फॉर्टी अपॉर्टी अपॉन टू, टू, टूए मतलब यह सीरीज बनी है, जो, पैले टर्मूला, इन पता ही, चालिस चालिस मैसे गया, उन्तालिस, अब दी कितना होगा, जिस बार यहां से 6 common ले ले लें तो अंदर हो जाएगा 2 प्लस 39 यह 2 3 जा 6 43 जा 120 और यह कितना हो जाएगा 41 इंटू कर देंगे 0 ऐसा ही लिख देंगे 12 का इंटू तालेज बारा का बारा 41 48 प्लस 1 49 ऐसे यह होगा 8 वाला 8 की टेवल बन जाएगी 15 लेने है सबसे पहले 8 8 2 जा 16 8 24 रप्तू 9 की वेलू 15 आ है A की वेलू हो जाएगी 8 वेल टर्म D की वेलू 16 माइनस 8 नहीं की 8 और SN का लगा जाएगी है फॉर्मूला N Y2 2 A प्लस N माइनस 1 इंटू D आंजर आ जाएगा लास्ट वेल कॉशन के 0 और 50 के बीच की भी सम्चाहों का जोगफल जीरो और 50 के बीच में भी सम्चाहें का उसी आती है 1, 3, 5, 7, up to 49 तक ये बीच बन लेंगी तो ये दो सम है ये बन गई सीरीज तो यहां से यहां तक टर्म कितने होगा है लगाते हैं फर्मूला A N एक्वल टू A प्लस N माइनस 1 इंटू D A N कितना है 49 A कितना है 1 N माइनस 1 इंटू D कितनी गैपिं कितनी ज़गी 49 माइनस 148 2 N माइनस 1 इंटू 2 इपट कर देंगे N एक क्वेस्ट वागे 25 N की वेलू 25 अब S N का फॉरॉमॉला जब भी पहला हो आफरी पता हो फॉरॉमॉला लगा दें N by 2 A plus L इससे भी आज़ा कोई दिक्कत नहीं है N की जब इतना 25 A plus L यानि की 1 लग प्लस 49 59 55 350 25 C 26 25 25 25 25 25